अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, Asiya village food में खुश आमदीद। आज मैं आपके लिए लाई हूँ मीठी ईद के लिहाज से ऐसी recipe जिसे देखकर आप ये मीठा बनाना चाहेंगे। ये खाने में बहुत ही टेस्टी और मुंह में घुल जाने वाली malai bread की recipe है जो 15 मिनट में बनकर तैयार हो जाती है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाजमी लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलना हम अपनी recipe को स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने 1 किलो टेट्रा पैक दूध का इस्तेमाल किया है। आप दूध टेट्रा पैक का लीजिएगा, ये फुल Creamy होता है और इसका मीठा बहुत ही अच्छा बनता है। और अगर आप नॉर्मली दूध आपके घर में आता है तो वो इस्तेमाल कीजिएगा, पर वो पेवर लीजिएगा। इसलिए दूध में से मैंने आधा कप दूध निकाल लिया है। दूध में आधी प्याली चीनी डाल के मैं इसे पकाऊंगी। आप मीठा अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब जो दूध मैंने बचा के रखा था उसमें मैं 2 टेबलस्पून भर के कस्टर्ड पाउडर का डालूँगी। कस्टर्ड को डाल के हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसके अंदर कोई लम्स वगैरह ना हो। ये देखें कस्टर्ड भी अच्छे से मिक्स हो गया है और दूध में भी उबाल आ गया है। अब ये जो मैंने कस्टर्ड घोल के रखा था उसे दूध में डाल दूँगी और हल्के हाथ से चम्मच चलाती जाऊँगी। देखें इस तरीके से दूध में हमें कस्टर्ड का इस्तेमाल इतना करना है कि हमारा जैसे दूध है ना कस्टर्ड का गाढ़ा सा हो जाए। हमें इसको जमाना नहीं है, इसलिए एक हमें स्मूथ सा बैटर बनाना है कस्टर्ड का ना। और हमें कितना स्मूथ सा बनाना है, कितना गाढ़ा चाहिए, मैं आपको आगे चल के बताती हूँ। ये देखिए कस्टर्ड में अच्छे से उबाल आ गया है। देखिए मैं कस्टर्ड भी देखिए थोड़ा गाढ़ा सा हो गया है। ये देखिए इस तरीके से। और देखिए मैं इसको चेक कराती हूँ आपको। देखिए मैं इसमें इस तरीके से उंगली मारूँ ना तो इसमें चमचे में कोट हो रही है। हमें इस तरीके के चाहिए। और ठंडा होने के बाद कस्टर्ड थोड़ा और मज़ीद गाढ़ा होगा। चूल्हे को बंद करके मैं कस्टर्ड को ठंडा होने के लिए रख देती हूँ। आप वफे वफे से कस्टर्ड में चम्मच चलाते जाइएगा ताकि जो इसमें एक तेह सी जम जाती ना व्यूअर्स, वो नहीं जमेगी। अभी देखिए Bread की तरफ आती हूँ। ये मैंने Bread ली है, आप फ्रेश ताज़ी लीजिएगा। इसके मैं साइडें इस तरीके से तेज़धार छुरी की मदद से कट कर लूँगी। ये देखिए इस तरीके से Bread के चारों तरफ के किनारे इसी तरीके से मैं सब रिमूव कर लूँगी। आप इस recipe को ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही टेस्टी बन के तैयार हुई थी ये recipe. अब Bread को बीच में इस तरीके से ट्रायंगल शेप में कट कर लूँगी। आप Bread कट करते वक्त तेज़दार छुरी का इस्तेमाल कीजिएगा, इससे हमारी Bread टूटेंगी नहीं और आराम से एक जैसी शेप में कट हो जाएंगी। देखिए इस तरीके से, देखिए ना बिल्कुल टूटी है, बिल्कुल एक जैसी शेप में ये कट हो गई है। Bread आप ताज़ी लीजिएगा, इससे Bread कट करने में भी आसानी होगी और बहुत ही टेस्टी हमारी malai bread की recipe तैयार होगी। अब हम इसे साइड में रखते हैं और जो Bread के अंदर की जो हमारी फिलिंग का सामान है हम उसकी तरफ आते हैं।
मैंने थ्री टेबल स्पून खोया का लिया है और थ्री टेबल स्पून के करीब मेरे पास कलाकंद रखी थी मिठाई, वो मैंने इस्तेमाल कर ली है इसमें। आप है तो आपके पास इस्तेमाल कीजिएगा, वरना स्किप कीजिएगा। इसके डालने से हमारी Bread Malai का जायका और भी बहुत ज़बरदस्त हो गया था। अब मैं इसमें चार टेबल स्पून क्रीम का डालूँगी। अब मैं इसमें वन टीस्पून पिसी हुई चीनी का ऐड करूँगी, क्योंकि कलाकंद हमारी मीठी होती है इसलिए मैंने इसमें वन टीस्पून पिसी हुई चीनी का डाला है। अगर आप कलाकंद ना डालें तो इसमें टू टीस्पून चीनी का ऐड करिएगा। अब इसे डाल के हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमें इतना मिक्स करना है कि जिसे एक अच्छा सा गाढ़ा सा बैटर बन जाए, जो हमारी डबल रोटी पे अच्छे से कोट हो जाए। चीनी अच्छे से मिक्स हो गई है। अब मैं इसमें टू टेबल स्पून दूध का ऐड करूँगी और इसे भी डाल के हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि हमारा एक स्मूथ सा थोड़ा पतला सा बैटर हो जाए। हम डबल रोटी में जब इसे लगाएं तो ये आराम से लग जाए। देखिए मुझे इस तरीके का चाहिए था। अगर आपको गाढ़ा लगे मज़ीद तो वन टेबल स्पून दूध का आप और इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको देखिए मैं इस तरीके से गिरा रही हूँ ना, तो देखिए गिर रही है। इसी तरीके का चाहिए। अब हम इसे साइड में रखते हैं। हम अपनी Bread की तरफ आते हैं। ये मैंने एक Bread की स्लाइस ली है। इसमें मैंने जो मिक्सचर बना के रखा था इसको Bread में इस तरीके से मैं हल्के हल्के हाथ से फैला दूँगी चमचे की मदद से। फिर इसके ऊपर दूसरा स्लाइस रखूँगी Bread का और इसको रख के हल्के हाथ से प्रेस कर लूँगी ताकि अच्छे से सेट हो जाए। ये देखिए इस तरीके से इसको उठा के मैं साइड में रखती हूँ और इसी तरीके से मैं ये सारे Bread बना लूँगी और सब मैं इसी तरीके से फिलिंग करूँगी। आप इस recipe को ज़रूर बनाइएगा। हम लोग ईद में सवैयाँ, शीर खुरमा इस तरह की चीज़ें तो खाते रहते हैं, पर आप ये न्यू recipe ट्राई करेंगे ना व्यूअर्स, तो बच्चे और बड़े सब बहुत ही शौक से खाएंगे। चलें अब हमारी सारी चीज़ें रेडी हैं। अब हम Dessert की असेंबलिंग कर लेते हैं। पहले हम सर्विंग डिश में Bread को इस तरह से सेट करेंगे। आप इस तरह से लगाइएगा, लुक वाइज भी बहुत ही ज़बरदस्त हमारी Bread लगेगी। Bread को इस तरीके से मैंने डिश में सेट कर लिया है और कस्टर्ड भी ठंडा हो गया है। अब मैं चमचे की मदद से Bread पे इस तरीके से कस्टर्ड को गिराती जाऊंगी। सही से डाल लेंगे हम ताकि अच्छे से सोप हो जाए। कस्टर्ड Bread में अच्छे से सोप हो गया है। अब ये जो साइड में अंदर जो मैंने फिलिंग की थी ना Bread की, ये थोड़ी बची है, इसको मैं साइड साइड में इस तरीके से गार्निश कर दूंगी। अगर आपके पास बचे तो गार्निश करिएगा, नहीं तो स्किप कर दीजिएगा। पर आप डालेंगे ना साइड में तो लुक वाइज भी बहुत अच्छा लगेगा, उसका टेस्ट में भी अच्छा सा जायका आएगा। अब ये ड्राई नट्स मैंने इस तरीके से बारीक कट कर ली है, इससे मैं अपनी malai Bread को गार्निश कर दूँगी। आपको लुक वाइज अंदाज़ा हो रहा होगा कितना ज़बरदस्त हमारा ये malai Bread मीठा तैयार हुआ है। आप इसे ईद, मीठी ईद में ज़रूर बनाइएगा, इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये बहुत ही जायकेदार और बहुत ही टेस्टी बन के ये recipe तैयार हुई है। अगर आप पहली दफ़ा भी बनाने वाले होंगे आप इजीली आराम से बना लेंगे।
अगर आप मेरी वीडियो को देखते हुए यहाँ तक पहुँच गए हैं तो मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन के बटन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी आने वाली हर recipe आप तक पहुँच सके। अब देखिए मैं आपको इसका एक पीस malai bread का निकाल के दिखाती हूँ और कितनी सॉफ्ट बनी है। आप इसे फ्रिज में रख के ढाई तीन घंटे ठंडा करके खाइएगा, ये बहुत ही टेस्टी बनेगी और उसका जायका आप एक बाइट मुंह में लेंगे ना, एक घुल जाने वाला एक जायका होता है, इस तरीके का जायका होगा। अब मैं इसको कट करके दिखाती हूँ। ये देखें हमारा लाजवाब मुंह में घुल जाने वाला malai bread की recipe बिल्कुल रेडी है। आप इसे मीठी ईद में बनाएं, मेहमानों की दावत में सर्व करें। बहुत ही टेस्टी बनके तैयार हुआ है और बहुत ही झटपट बन जाने वाली recipe है। जब आप इस मीठे को मेहमानों के आगे सर्व करेंगे तो मेहमान आपकी बहुत ही तारीफ़ करेंगे। आपको मेरी recipe कैसी लगी कमेंट्स में लाजमी बताइएगा। अब Asiya village food को इजाज़त दीजिए, नेक्स्ट recipe के साथ फिर मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।